डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel study with Dular में। तो बच्चों, यहाँ पे हमारे पास है क्लास फाइव का ये एनुअल क्वेश्चन है, मतलब Final Exam का क्वेश्चन है, पिछले साल का है ये। और सबसे अच्छी बात है कि ये Jharkhand का ही है, ठीक है। ये Science का है। देखिए किस तरह का क्वेश्चन इसमें दिया है। सबसे पहले मैं बतला दे रहा हूँ आप लोगों को, कभी ये मत समझना कि यही क्वेश्चन आएंगे, आ सकते हैं। इस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इस तरह से क्वेश्चन सेट होता है, एक अंदाज़ा आपको मिलेगा, एक आइडिया मिलेगा। और ऐसा नहीं है, ये मत समझना है कि इसी को तैयार तैयारी करने से मेरा हंड्रेड परसेंट मार्क आ जाएगा, वैसा नहीं है। देखिए यहाँ किस तरह का क्वेश्चन दिया हुआ है। सबसे पहले define the following, define the following का मतलब है कि यहाँ पे शायद कीवर्ड्स दिया हुआ हो, पल्स रेट ए नंबर में दिया हुआ है, सेकंड नंबर में फूड चेन दिया हुआ है, और सी नंबर में सोल्यूट, डी नंबर में रवि क्रॉप्स, रवि क्रॉप्स। आगे दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर टू, जहाँ पे question answer, answer the following question दिया हुआ है। Name the different ways in which plants reproduce. Different ways, अलग अलग तरीके बतलाने हैं पौधों के प्रजनन का। और why do we wear clothes, हम लोग कपड़े क्यों पहनते हैं, यहाँ पे पूछा जा रहा है। उसके बाद सी नंबर में what are the correct ways of breathing, सांस लेने का सही तरीका क्या है। ऑलरेडी यहाँ पे हिंदी में लिख कर दिया गया है, इससे आपको समझने में आसानी होगी, उस अनुसार से आप इसका आंसर कर सकेंगे। Why is cyclone, what is cyclone, cyclone क्या है, चक्रवात जिसको बोलते हैं। और आगे क्वेश्चन दिया हुआ है, name the different types of aquatic plant, अलग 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 प्रकार के, विभिन्न प्रकार के एक्वाटिक प्लांट्स, जलीय मतलब जल में रहने वाले जो पौधे होते हैं उसको कहा जाता है एक्वाटिक प्लांट, जलीय पौधे जिसको कहा जाता है। और नेक्स्ट में how petroleum is formed, petroleum का निर्माण कैसे होता है, वो किस प्रकार से बनता है, इसका मतलब है, क्योंकि इस तरह का वर्ड जो है हिंदी का, जो स्टूडेंट हिंदी नहीं पढ़ते हैं उसे समझने में दिक्कत होता है। निर्माण मतलब बनता है, पेट्रोलियम कैसे बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे use one word to express the following, इन सबको बतलाने के लिए एक वन वर्ड मतलब एक ही वर्ड में आंसर देना है, एक शब्द में इसका आंसर देना है। क्या क्वेश्चन है देखिए, which tree is protected by tribals, तो ट्राइबल्स के द्वारा कौन से पौधे का संरक्षण किया जाता है, उसका सुरक्षा करते हैं वो लोग, कटने नहीं देते हैं। किस पौधे की बात हो रही है? जहाँ तक मेरा ख्याल हो महुआ का पेड़ जो होता है उसका सुरक्षा करते हैं। नेक्स्ट में यहाँ पे बी नंबर में in which year archery was included in Olympic game, मतलब आर्चिंग जो है तीरंदाजी को किस साल ओलंपिक गेम में शामिल किया गया, सम्मिलित किया गया है ना। यहाँ पे आगे क्वेश्चन दिया गया है, name the fuel which is used in heavy vehicles, भारी वाहनों में कौन से ईंधन का उपयोग किया जाता है।
इसका आंसर पेट्रोलियम, पेट्रोल हो सकता है, आप लोग कंफर्म कर लेंगे। नेक्स्ट आगे देखते हैं। आगे क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है डी नंबर में। देखिए एक बार हम उसे थैंक्स बोल देंगे जिनके द्वारा ये क्वेश्चन हमें मिला है, जिस जिनके द्वारा हमें इस प्रकार का हेल्प मिला है, और उनका व्हाट्सएप पे कोई पिक्चर नहीं डाला हुआ है, इसीलिए मैं आप लोगों को कुछ नहीं दिखा पा रहा हूँ, अदरवाइज उनका पिक्चर होता तो मैं दिखा देता। चलिए डी नंबर का क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है और इसमें name the process of removing unwanted plants from the fields, खेतों से अवांछित पौधों को हटाने की प्रक्रिया का नाम क्या है? इसको वीड्स कहते हैं, जहाँ तक मुझे याद है, आप कंफर्म कर लेंगे। इसके बाद जो है E number question, name a first man to step on moon, चंद्रमा पर सबसे पहले पैर रखने वाले व्यक्ति का क्या नाम था? नील आर्मस्ट्रॉन्ग, इसके बारे में तो सभी को पता ही है। आगे देखते हैं, यहाँ पे मैच द फॉलोइंग में यहाँ पे दिया हुआ है। फर्स्ट में आप देख सकते हैं सन टेम्पल दिया हुआ है। सन टेम्पल कहाँ पे जाएगा? देखिए कंफर्म नहीं है, लेकिन मैं क्योंकि मैंने कोई तैयारी नहीं किया हुआ है, ये उड़ीसा में जा सकता है, ये उड़ीसा में जा सकता है। ताजमहल, ताजमहल तो आगरा जाएगा यहाँ पे। और सी इंडिया गेट जो है ये कहाँ जाएगा? इंडिया गेट न्यू दिल्ली राजपथ यहाँ पे चला जाएगा, ये फाइव नंबर में। और सांची स्तूपा जो है वो मध्य प्रदेश में चला जाएगा और कुतुब मीनार जो है न्यू दिल्ली में यहाँ पे चला जाएगा। इस तरह से ये मैच हो जाएगा, आप कंफर्म कर लेंगे अपने बुक से। क्वेश्चन नंबर फाइव यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक्स दिया हुआ है। इसमें क्या चीज़ें हैं? Has certain effects on the lives of people, लोगों के जीवन में निश्चित प्रभाव डालता है, कौन सा चीज़ है। उसके बाद deforestation increases the level of in the atmosphere, deforestation मतलब है कि वन की कटाई से वातावरण में इसकी मात्रा बढ़ जाती है, तो किसकी मात्रा बढ़ जाती है? कार्बन डाइऑक्साइड हो सकता है। सी नंबर में यहाँ पे pulses, pulse rate in a normal human is, एक सामान्य व्यक्ति का जो पल्स रेट है वो क्या होता है? इतना टाइम्स पर मिनट, एक मिनट में कितनी बार धड़कता है? सेवेंटी टू सेवेंटी टू, मतलब सत्तर से बहत्तर, ये हो जाएगा। उसके बाद डी नंबर में इज़ ए गुड सॉल्वेंट, क्या है गुड सॉल्वेंट? वाटर लिख सकते हैं, वाटर ही होगा गुड सॉल्वेंट, यूनिवर्सल सॉल्वेंट कहलाता है। और ई नंबर में दिया हुआ है plant are grown in fields are called, खेतों में जो पौधे लगाए जाते हैं उसे क्या कहते हैं? क्रॉप्स, फसल कहते हैं, क्रॉप्स। और यहाँ पे आ गया ट्रू फॉल्स सिक्स नंबर में, इसको स्क्रीन पे और ले आते हैं यहाँ पे। देखिए ये पेज नंबर टू है, एक पेज और है इसमें क्वेश्चन का ट्रू फॉल्स यहाँ पे दिया हुआ है। Punjabi don't like spicy food, Punjabi लोग मसालेदार खाना पसंद नहीं करते हैं, तो ये सही नहीं लग रहा है, ये गलत है। उसके बाद we conserve the forest by Van Mahotsav, Van Mahotsav के माध्यम से हम लोग उसको मनाकर क्या करते हैं, वन को बचाते हैं, नहीं हम पौधे लगाते हैं इसमें, तो ये भी गलत हो जाएगा। Duckweed is a free floating plant, confirm कर लेंगे आप लोग क्या है ये, फ्री प्लॉटिंग है या क्या है। D Bachendri Pal was born in Jharkhand, इनका जन्म, बचेंद्री पाल का जन्म जो है झारखंड में हुआ था, कंफर्म नहीं है, संभवतः नहीं है। आगे देखते हैं नेक्स्ट पेज पे।
ये नेक्स्ट पेज है, लास्ट पेज है ये, और इसकी क्लियरिटी थोड़ी नहीं है, कम है, आपको पढ़ने में दिक्कत हो सकता है। चलिए मैं पढ़ के आप लोगों को बतला देता हूँ। यहाँ पे the application of water to the crops in the field is non irrigation. इसका मतलब है कि खेतों में जो पानी देने की प्रक्रिया है वो क्या कहलाती है, इरिगेशन मतलब है कि सिंचाई, सिंचाई कहलाती है, तो ये बिल्कुल सही है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन, जहाँ पे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दिया गया है, चूज द करेक्ट आंसर, ये क्या हो जाएगा, पढ़ते हैं इसको। What is called the people to move settle in another country, जो दूसरे देशों में जाकर बस जाते हैं जो लोग, उन्हें क्या कहते हैं। देखिए यहाँ पे देखिए माइग्रेंट्स, और ये कई तरह के दिए हुए हैं, मेरे ख्याल से तो ये होना चाहिए वन नंबर का माइग्रेंट्स, आप कंफर्म कर लेंगे। उसके बाद आपको मैं बतला दूं कि क्लास फाइव का साइंस का जो वीडियो है वो टोटल बुक का वीडियो बना हुआ है, आप वहाँ से हेल्प ले सकते हैं। उसके बाद आगे क्वेश्चन नंबर बी में what is the value of one gallon, one gallon in litre, एक गैलन में कितने लीटर पानी होता है, मुझे तो याद नहीं है, आप लोगों को पता होगा या फिर आप लोग देख लेंगे, तैयारी कर लेंगे। उसके बाद बी नंबर में which aquatic animal produce electricity, कौन सा जलीय जीव है जो बिजली उत्पन्न करती है, जेलीफिश तो नहीं है, सी हॉर्स, स्टारफिश, टॉर्पेडो, ये हो जाएगा, कुछ कुछ मुझे याद आ रहा है, टॉर्पेडो जो है ये होना चाहिए। उसके बाद डी नंबर में in which year Bachendri Pal conquered mountain Everest, कौन से साल में बचेंद्री पाल जो है वो एवरेस्ट पे चढ़ी थी, ये तो मुझे याद नहीं है, आप लोग इसको देख लेंगे कहाँ क्या है। उसके बाद आगे ई नंबर में दिया हुआ है which process is use to separate grain from chaff, chaff ये चॉफ मतलब उसका भूसा जो होता है उसको निकालने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं, अनाज से चॉफ को अलग करने की प्रक्रिया क्या कहलाता है, थ्रेसिंग, विनोइंग, देखिए यहाँ पे क्या हो सकता है, हार्वेस्टिंग ये तो नहीं है, थ्रेसिंग भी नहीं है और वीडिंग भी नहीं है, इसका मतलब है कि विनोइंग होना चाहिए, ये विनोइंग, ठीक है, आप कंफर्म कर लेंगे। और लास्ट एक क्वेश्चन दिया हुआ है यहाँ पे, draw a figure of cooking gas cylinder and explain it, रसोई गैस सिलेंडर का एक चित्र बनाना है और उसके बारे में लिखना भी है। दस नंबर का है ये, इस तरह का क्वेश्चन जो है आपको इससे रिलेटेड या इस तरह का क्वेश्चन आपको दिया जाएगा, एक क्वेश्चन कहीं ना कहीं रहेगा क्योंकि ज़्यादा नंबर का है ये। यहाँ पे ये साइंस का क्वेश्चन कंप्लीट हो जा रहा है, यहाँ पे जो ये चिन्ह दिखा रहा है कि यहाँ पे ये कंप्लीट हो गया है, ठीक है। तो अगर हमारा वीडियो आप लोग के लिए हेल्पफुल होता है तो आप हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगले क्वेश्चन के लिए नेक्स्ट वीडियो पे चलेंगे।